तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hi everyone, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। और आज के ब्लॉग में मैं आपको बताऊँ कि मैंने आज एक बिल्कुल <laughs> नया काम किया। तो हम मैं आ गई हूँ छत पर, क्योंकि नीचे आ गया था भाई तो मैं अच्छा नहीं लगता है, मैं उसके सामने नहीं बनाती हूँ वीडियो। और वैसे उसको पता है, लेकिन मैं बनाती नहीं हूँ। छोटा है, लेकिन बस वही है हमारे यहाँ कि अच्छा नहीं माना जाता है लेडीज़ का <laughs> इस तरीके से। तो मैं छत पर आ गई हूँ और अभी हम लोगों को थोड़ा सा बाहर जाना है, उसी चक्कर में आया है वो, उसने दे, देखने के लिए कि ये लोग रेडी हो गए हैं कि नहीं हो गए हैं। और बस इसके बाद हम लोग चले ही जाएँगे। और फिर तो आज मैं बता रही थी कि आज मैंने अपना एक बहुत ही यूनिक सा काम किया है। मैंने छत पर सिगड़ी रख के और बैगन भूंजे थे। पहले मैंने सोचा था मैं यहीं पे खाना भी बना लूँगी, लेकिन फिर नहीं हो पाया। तो इस चक्कर में मतलब सिगड़ी पे रोटी सेकना मुश्किल हो जाता है। बैगन भुन गए थे, मैंने पराठा भी सेक दिए थे, लेकिन बस आ, वो नहीं कर पाई, रोटी नहीं सेक पाई थी। तो फिर मैंने रोटी नीचे ही सेक ली गैस पे। और लेकिन मज़ा बहुत आता है इस तरीके से। तो अब किसी दिन हम लोग पिकनिक पे जाएँगे, तब आप लोगों को लेके चलेंगे साथ में। और पिकनिक पे खेतों में जाएँगे, थोड़ा सा हो जाए अभी फ़सल जो है अभी छोटी छोटी है, तो मटर वगैरह है, मटर चना ये सब बड़े हो जाएँगे तब जाएँगे हम लोग। और जाते हैं अक्सर। और अभी जाएँगे तो फिर वहीं पे खाना वगैरह बनाएँगे, बहुत अच्छा लगता है। तो आज मैंने वही शुरुआत की थी कि मैंने सोचा छत पे कर लूँ, लेकिन छत पे नहीं बना पाई मैं। और छत पे वो लास्ट में मुझे रोटी नीचे ही सेकनी पड़ी। तो ऐसा हो जाता है कभी कभार। गुगली हो गई मेरे साथ में। मुझे, मैंने सिगड़ी पे कभी बनाया नहीं है तो मुझे पता नहीं कि इस पर रोटी भी नहीं, मतलब रोटी नहीं सेक सकते। रोटी कैसे सेकेंगे उसमें, काली हो जाएगी। और पराठा पूड़ी तो बन सकता है उसमें, तो मैंने फिर नहीं बनाई।
और क्या है कि जैसे कि हम लोग बैठ जाते हैं बात करने के लिए, तब हमारे पास दिमाग में होता है कि हमें क्या बात करनी है। और फिर एक बार डिस्टर्ब हो गया तो फिर समझ में नहीं आता क्या बात करें। तो ठीक है, अब हम जो लोग नए आते हैं मेरे चैनल पे वो सब्सक्राइब कर लें। और ये तो याद रहता ही है कहने के लिए। और देखने वाले लाइक कर दिया करें। और बस आज चलिए देखते हैं कैसे मैंने छत पर अपने सिगड़ी में बैगन को भून के और भरता बनाया है। तो आज थोड़ा सा अलग तो है ही रोज़ से। और फिर कल परसों आपको और थोड़ा सा हट के वीडियो मिलेंगे, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा आउटिंग कर रहे हैं तो वहाँ का भी आप लोगों को दिखाऊँगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं। तो ये देखिए मैंने छत पर सिगड़ी रख ली है और अब मैं इसको जलाने की कोशिश कर रही हूँ। तो मुश्किल से आग पकड़ी थी, क्योंकि ऐसा कुछ सामान है नहीं कि जो आसानी से आग पकड़ ले, जैसे वो केरोसिन होता है ना, मिट्टी के तेल। और ये देखिए मैंने पॉलीथिन में आग लगा दी है तो वो लग गई थी। और ये बोरी में रखी हुई है मेरी लकड़ियाँ तो ये लकड़ियाँ मेरी पता कहाँ से आई? ये आ, मेरे यहाँ फर्नीचर का काम हुआ था तो वो लकड़ी का टुकड़ा जो होता है वो बच जाते हैं तो छोटे छोटे से तो वो मैंने रख लिए थे। और ये रखी है बैगन टमाटर और मैं करूँगी इनको आ, इनको इनमें मैं वो लगा देती हूँ लहसुन। सब लोग लगाते हैं ताकि इनका जो आ, वो हो वो ख़त्म हो जाए इसमें बादी होता है। तो ये थोड़ा सा मुँह भी फट जाता है किसी किसी का, थोड़ा मुँह में मतलब छाले जैसे हो जाते हैं या फट जाता है मुँह तो उसमें ये लगा देने से ये सब नहीं होता है। तो मैंने लहसुन भी लगा दिया है इसमें, इसके अंदर डाल देते हैं हम ऐसे काट कट लगा के और फिर इसके बाद इनको भुनने के लिए रख देंगे। ये देखिए तो इस तरीके से मैं रख रही हूँ और ये सब इनमें लगा के और रख लूँगी और जब तक वहाँ पे आग जल रही है मेरी तो मैं इसके ऊपर रख दूँगी। तो भुन तो गए थे लेकिन काले तो वैसे ही हो जाते हैं बैगन भूनने में और फिर इसमें और ज़्यादा ही हो गए थे कुछ। लेकिन अच्छा स्वाद आता है इस तरीके से भुनते हैं तो। ये देखिए मैं पूरा छत पर जो है पूरा कबाड़ फैल गया है। अब इसको भी साफ़ करना पड़ेगा किसी दिन। तो और <laughs> मुझको मतलब ये सब देखते हैं ना जब तो सब कहते हैं कि वीडियो के लिए पता नहीं क्या क्या करेंगे ये। तो उनको <laughs> बड़ा अजीब लगता है। उनको लगता है वीडियो के लिए क्या क्या करोगी। तो मैं ये वीडियो के लिए नहीं कर रही थी, मैं अपने उसके लिए कर रही थी। मेरा मन कर रहा था कि इस तरीके से बुनूँ तो मैंने बुन लिए थे। लेकिन सबको लगता है कि मैं ये सब वीडियो के लिए करती हूँ। तो ये देखिए, भुन रहे हैं। और इसके बाद मैं थोड़ी देर के लिए नीचे चली गई थी और ये सब रख गई थी। ये देखिए, ये बच्चे बैठे थे, भून रहे थे तो इन लोगों ने शायद भून भी लिए हैं। मैं आके देखने आई थी कि ये भुने हैं कि नहीं भुने हैं तो थोड़ा सा डंठल की तरफ़ जो है वो टाइट थे तो मैंने दोबारा से रख दिए थे। तो बस ये अब और भुन जाएँगे और फिर इसके बाद चलते हैं हम लोग नीचे। तो नीचे चल के बनाएँगे रोटी, क्योंकि यहाँ पे इसमें रोटी बनाने का तो मुझे समझ में ही नहीं आया कैसे बनाते हैं। और ये देखिए तो मैं बना रही हूँ, लेकिन मैंने वैसे ही बनाई थी, वो वैसे घी लगा के बेल के और कुरकुरी सी रोटियाँ बनाई थी। मैंने वैसी रोटियाँ नहीं बनाई थी जैसे कि रो, रोज़ बनाते हैं, आटा, सूखा आटा लगा के हम लोग बेलते हैं ना तो वैसा नहीं किया था मैंने। तो मैंने इनको बगैर सूखा आटा लगाए, घी लगा के बेला था और फिर इसके बाद इनको सेका था तो बहुत अच्छी कुरकुरी सी और वैसे अच्छी रोटी बन जाती है। और ये रोटी का थोड़ा सा टेस्ट अलग होता है रोज़ की रोटियों की अपेक्षा तो मैंने यही ट्राई किया था आज और बैंगन के भरते के साथ बहुत अच्छी लगी थी। तो बस अब हम इसको सेंक लेंगे और फिर इसके बाद तो हरा नमक जो है बैंगन के भरते के लिए वो भी पीस लेंगे क्योंकि मैं इन बैंगन को फ्राई करने वाली नहीं हूँ और इनको मैं ऐसे ही वो करके खाऊंगी। तो ये देखिए तो ये हरा, हरी धनिया रखी हुई, ये हमारी हरी धनिया जो है हमारे खेतों की है। कल चाचा आए थे तो लेके आए थे। तो इनमें बहुत अच्छी खुशबू होती है। मतलब अगर घर में ये वाली हरी धनिया रखी है तो आपको बाहर से खुशबू आ जाएगी, इस टाइप से इतनी खुशबू आती है इसकी और बहुत ही टेस्टी होती है ये वाली। तो ये चाचा कल आए थे तो वो लेके गए और खेतों में लगी होती है हमारे यहाँ। मूली, धनिया सब चाचा लगाए हो रहते हैं तो वो आती रहती है गाँव से जब भी। तो ये देखिए पिस चुका है और अब हम इसको बैंगन में मिला के और इसका भरता बना लेंगे और बस कुरकुरी रोटियों के साथ गर्मा गर्म रोटियाँ। और इन दिनों तो खाने का मज़ा होता ही है वैसे असली। तो ये देखिए अब हम इसको भरता बना लेंगे। तो टमाटर भून गए थे मेरे और बस इसमें डाल देंगे हम हरा वाला नमक और बस हमारा भरता जो है ये देखिए इस तरीके से बना लेंगे। ये मेरा बेटा देख लेता है तो उसको तो पता, वो कभी खाता ही नहीं है। वो कहता है मम्मा आपने हाथ से ऐसे कर दिया था, <laughs> उसको घिन आने लगती है। <laughs> वो पता नहीं कैसे बच्चे हैं आजकल, उनको मतलब इस तरीके से वो कभी कोई चीज़ नहीं खा सकता। अगर वो मुझे चटनी पीसते हुए और हाथ से उठाते हुए देख लेता है तो वो नहीं खाता है। फिर वो कहता है मम्मा वो घिन आती है मुझे, मुझे नहीं अच्छा लगता। तो वो पता नहीं कैसे बच्चे हैं। <laughs> तो अगर वो इस तरीके से देख लेता कि मैंने ऐसे भरता बनाया तो वो फिर वो नहीं खाता। <laughs> तो ठीक है फ्रेंड्स, आप देखिए हम लोग लगा लेंगे थाली और बस इसके बाद खाएंगे। आज लंच में मेरा यही खाना था। ये देखिए मूली रखी हुई है, हरा धनिया का नमक रखा हुआ है और घी लगा के मैं रोटियां बढ़िया मस्त बना लूँगी, चुपड़ के रख दूँगी और बस खाने के लिए आ जाइए आप लोग भी। तो चलिए मिलते हैं अब कल के ब्लॉग में। कल तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।